मैं नहीं चाहा रहा था कि मेरा आज का टिकिट मिले मेरा पूरा प्लानिंग था मस्त में एकदम में भी स्विमिंग अगएरे करता लेकिन सब पूपट हो गया है यह देखिए और मैंने ले लिया है माउंटेन ड्यू बिकॉज मैंने वहां से वाटर बॉटर लाया था छे चैन पूल कर दिया ट्रेन एकदम अचानक से खड़ी हो गई और वहां से आर्पियो वाले अंकल आ रहे हैं एक बारी फिर से ट्रेन तो स्टार्ट हो गई है यह देखिए ताटा एम दावाज जंक्शन अलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माइ न्यू व्लॉग तो गाइस आज व्लॉग की स्टार्टिंग मैं कर रहा हूं बहुत ही जादा जल्द बाजी में आज ही ट्रेनिंग खतम हुआ और मैंने बोला था आप लोगो को कि एवनिंग में ही टिकिट आएगा या नहीं अभी अभी टिकिट आ गया किट है 8.45 का और अभी बच चुके हैं 6 से अमदावाद का जो डिस्टेंस है उसको कवर करने के लिए एक तेड़ घंटा लगता है तो ट्राफिक वगरे का रिस्क हो सकता है तो अभी हर्ष यहीं पर रहता है हर्ष ने बोला बाइक से वह आधा सब लोगों का आगे है तो चलते हैं मैं भाग भाग के चलूँगा स्विमिंग पूल का रिकॉर्टिंग लूगा बहुत मस्ते हैं उसके बात फ़र फटाफट चलेंगे गाइस विकाज मैं लेड़ भी हो रहा हूं तब करेंगे मुंबई की जरनी देखते कैसी होती है वैस सांस बहुत वजन हो गया तो सांस फूल रहा है यह देखिए चलिए बाइबाइबाइब वैसों कोई है नहीं में खाले होटल को भाइबाइबाइब कर रहा हूं चलते हैं फटाफट स्विमिंग पूल का रिकॉर्डिंग लेके फिर चलना है वैसे देखिया मैंने कभी मेरा वेट कर रहा है बट मैं चाहता हूं कि आप लोग देखो स्विमिंग पूल को और यह देखिए अंदर तो पूरा प्लेग्राउंड अगया रहे हैं काफी मस तो सब बहुत बड़ा क्लब हाउस है भाग के चलते हैं मेरा मन था कि काश चुट्टी मिला बता तो मैं स्विमिंग पूल में आता और यह देखिए इतना ज्यादा फीड़ना यहां पर कि क्या ही बताओ आप लोग को और फाइनली यह दिखे गाइस यह है स्विमिंग पूल और मैंने सोचा था कि काश मैं इसमें आ जाता मैं नहीं चाहा रहा था कि मेरा आज का टिकिड मिले मेरा पूरा प्लानिंग था मस में एक दम मैं भी स्विमिंग अगयरे करता लेकिन सब पोपट हो गया है और देखन में कितना मस्त विव आ रहा है देखी सकते आप लोग चले गाइस मेरे पास टाइम नहीं अब चलते फटाफट यह देखिए यह सब भी मैंने दिखाया नहीं था ना आप लोग को यह देखिए बाहर से कुछ इस तरह का विव आ रहा है तो बहुत बड़ा स्पेस है मैं कुछा था कि टिकेट नहीं आए नहीं आए अराम से अभी चलके रेडी होंगा मस्त में थोड़ा स्विमिंग अगरे करेंगे और अभी तो व्लॉग अप्लोडिंग पर मैंने अभी डाला है अभी रिकॉर्ट कर रहा हूं और एक तरह व्लॉग अपलोड हो रहा है पता नह वेटिंग फर मी को खुल या सिंसिम करें देखें मेरा वेट कर रहा है हरस्टु इह मेरा भाई है बैंग मेरा लेली हैं हर्श ने तब ऑटल से निकलते हैं सामने वाला जो गेट है वहां पे तो में जब मैं फर्स आया था भी मॉनिंग में उसके बाद से आया ही निटा यह यह देखिए बाहर कितने खतरनाक bodygarts तेनात किये हैं एक दब यह देखिए होटल तो लब बाहर से में दिन में पहली बार देख रहा है इस साइड में नहीं आया था यह देखिए बाहर से कुछ ऐसा दिख रहा है तो हर्स देखिए मुझ पे जाते-जाते एक आहसान करता हु तो आच आच यह भी लें भाई पर लूइंड बाई जाइस बाई बाई कर देखिए लिए मुझ मेरको उपर करना पड़ रहा है बालक़नी में से तो काफी मस दिखता था पर उतर के मैं अज देख रहा हूं और रच देखिए कैसे चल रहा बैग लेके अनल यह आपाई बा चलो चलो घुम के आते हैं मैंने जाता था विकॉज ऐसा था कि तो अब हर्ष के साथ बाइक से चलोंगा थोड़ा बहुत रिकॉर्ड भी कर पाऊंगा तो देखता हूं मैं रिकॉर्ड कर पाता हूं कि नहीं पठाँ जरूर थोड़ा बहुत तो करूंगा ही और अंकल जी तैनात हैं आपका अंकल मिलते हैं जल्दी है और यह आ गया है अप गया हूं अब लेते हैं थोड़ा बहुत रिकॉर्डिंग मैंने ना कुछ खाब आया यहां का जो फेमस है वैसे तो होटल में सब खाया ही था मैंने यहां से मैं कुछ ले नहीं पाया गाइस घर ले जाने के लिए तो यहां पे भी काफी मस्मस प्रोजेक्ट है शुछ टोड़ागश इस एपर बढ़ाश इस अपर वे बड़े अवरे भी कुछ ने कीरा निये मैंदारी शिचुछ एपी के चल्रो हूं देखिए बाइक से निकलने का फायदा हो रहा है मस्त में इक तम फूमसिर ले रहा हूं एक बैग यहां एक बैग इसके नीचे अब लोग का आवाज आ भी रहे है कि नहीं पता नहीं हवे का साउंड बहुत आता होगा तो मैं खाली आप लोग को निखा रहा था वाह चल रहा पाइक नहीं होता तो मुझे यह मज़ा नहीं मिलता और जैसा कि मैंने कल पर सुआले फ्लॉक में भोला था कि हर्स यहां रहता है तो घर चले जाता है तो मेरा मन नहीं लगता है अकेले वह मेरे लिए डिसट वांटेश था पर आज वह आडवांटेश के रूप में आया है तो और गांटेश की कितने देर से सिग्नल हुआ है सिग्नल हो गया है अ कि यह थोटल है अब कर दो कि यह ट्रैक को देखके ऐसा लग रहा है जैसे हमारे गाव में रहता ना सेम वैसे ही ट्रैक है और गाव वाला मस्त एक दम फिलिंग आ गया लेकिन कोई नहीं अभी मजबूरी है और खूम रहे वही बहुत है हर्श इसलि誉द नहीं को सेलिष ताय और गया है हो जो सब्तारे हो कर दिलक sy और कि इलक कर दो हॉ कि यह देखिए इक तम ने मत साबर मती नती कि यह देखिए बाइक से आने का बहुत ही ज्यादा ट्राफिक था हर्ष को मानना पड़ेगा इतना रिस्क लेगे हर्ष आया इंगाइस वाइनली आ गए है एमदावाद रेलवेज जंक्शन अमर भाई यह कॉंफिडेंस तहीं है जिन्दिकी में क्या करूँ कॉंफिडेंस बढ़ाओ पाइनली इतना ज्यादा ट्राफिक था और दो तीन तीन लगेज एक लगेज तो हर्ष ने आगे रखा था और बहुत मेहनत चलाएं भाई ने तच में मज़ा आगया थैंक्यू थैंक्यू भाई एंड मैंने गाइस व्लोग के पहले कहा था कि हर्ष मुझे आदे रास्ते चोड़ेगा पर हर्ष ने जबर जैस्ती स्टेशन तक चोड़ा और यहां से होटल आल्मोस्ट 15-20 किलो मेटर था है ना 25 किलो मेटर तो उतने दूर से भाई आया एंड फिर अभी यहां से इनका घर भी दूर है तो इनको एक घंटा इनके घर पर भी जाने मे लगेगा तो मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं था कि मतलब यहां तक छोड़ेंगे इनको यह मुझे बाइक पर बोल रहे थे कि मैं भी मुंबई आऊंगा तो पूरा कवर करने वाला हुए इनका घर अभी गाई 34 किलो मेटर है मेरे वज़े से इनको इतना दूर पड़े गया और यहां हर्स जाना वेसा सोरी बोरी क्या बोलने हैं इतना यह मेरे को मार के भग है यह पागल बंद है और इमोशनल पागल इंशा नहीं है अच्छा नहीं लगता गाइस इतना दूर से हो आया है वह भी तो मेरे साथ में लग रहा है मतलब उतने दूर से वाया मुझे छोड़ने के लिए और उसको भी 30-35 किलो मेटर जाना है बहुत कमी लोग लाइप है इसे मिलते कि इतने कम टाइम में मतलब इतना अच्छा बांडिंग हो जाता है तो वह भी ना नेचर वाइस बहुत ही जादा अच्छा इंसान था मतलब है अभी घर पे गया तो अभी मैं तो मुझे जा रहो एंड़ तो गुजरात के हैना इतने दूर से वह आया चोड़ने बाहर से आया तो बहुत कुछ देख पाया मैं सबका टिकेट है यहां यह चीज है कि मुझे हर्स यहां तक छोड़ने आया वरना मैं भी उन लोग के साथ ही आता फिर क्याप से जैसे आते टाइम आये थे प्लाटफॉर्म D6 पे ट्रेन लगी हुई है तो चलते हैं अब हो जाएगा थोड़ी टाइम में अफ्लोड यह देखना पड़ेगा पहले प्लाटफॉर्म D6 फैकॉन सा अब देखें ना कितना जल्दी बीच एक पिछले मंडे को मैं आया था यह मंडे को ऐसा है कि मुंबई जा रहा है है अन्हालत देखें मेरी प्लाटफॉर्म यह लिफ्ट तो है पर चलिए से उतर जातने कितना ही टाइम लाई है अभी तक ट्रेन तो प्लाटफॉम पर आई नहीं है और अभी ऑनलाइन ही है देखता हूं यहां पर पे करता हूं किसी को अरे वाव प्राइस ट्रेन लग गई है पेचेस को मस्ते चलके आरा हमसे बैड जाए मुझे इसको रखने के बाद से आगे का वीडियो किटीनियू करेंगे इस सब मुझे बहुत खतरनाप तरह से देखते हैं चुकी है पांद्रा एंदावाद भी फोर है मेरा वह तो बहुत पीछे है तो अभी चलते हैं वहां पर गाइस फाइनली बहुत दूर तो नहीं आन रिलाक्स फिल करेंगे स्वागत करेंगे तो लगी हुई है अब अब तक ट्रेन का गेट खोला नहीं है विकाज अभी 740 हो रहा है और ट्रेन है 845 की ट्रेन आके प्लाटफॉम पर खड़ी हो गई है पर इसी वाला कूछ अभी तक खुला नहीं है और वहां पे मैं देख र 20 मिनिट में खोल दे मैं आराम से बैठ गी हूं और बैंक लगा के ही कर रहा हूं वीडियो अपलोड हो रहा है तो बहुत तेजी से बैटरी भी जा रहा है और वीडियो रिकॉर्ड भी कर रहा हूं तो इसके वज़े से थोड़ा सा वेट करते हैं एक सबसे बड़ी बात बत हैं नहीं पापा को किसी को भी नहीं पता कि मैं आने वाल हूँ मुझे काल आय depression केंट का रेक्शन होता है बिकॉस किसी को भी पता है नहीं को लग रहा है कि आज के दिन में वहांपे मंदाउं घर Wagra कुछ नहीं है अब यहां पर बस वेट कर आओ गेट कुलने का गेट कुल जाए समान एक बारी रखो फिर एक्दम कवर्टेबल फील होगा गाइस तो खुल गया चलते हैं तेंक्यू अब करेंगे अहमदा वाट्टू मुंबई तक की जर्नी पूरा का पूरा लाइट होगे रहे बंद है यह देखिए पहले मैं लाइट सब्वान कर लेता हूं पहले बैग रखते हैं कि यह बैठ गया हूं कि काफी मस्ते सा रिलेक्स लगए पांटी जीत लेगी वालकम हें जो सामान जहां पड़ा है वही पहले न व्हीं सब बैक सेट कर लेता हूं अभी मैरे टीविजन के निacts कर लिया है पर उन लोग पहले कैप करके अपनाएं गया है इह सिर्फ एक जन का इस सिट भागत लोगों का इसे डब्बे में आगे पीछे है तो मुझे तो हर्ष ने छोड़ दिया मुझे बहुत अच्छा लग रहा है दिल से लेकिन एक तरह से उसको बहुत ज्यादा तकलिप दिवा गाई उतने दूर से वाया पर थैंक्यू वन्स अगें थैंक्यू सो मच यार हर्ष अब यह है और ट्रेन स्टार्ट होगी तो आपको पता ही है नेटों की इस्टार्ट हो जाता है फिए वीडियो अपलोड नहीं हो पाएगा मैंने अभी अभी रिचार्ज भी किया नेट का विकॉस मेरा जो नेट लिमिट था खतम हो गया फिर रिचार्ज किया ताकि वीडि रात दिन जाक के पढ़ना बड़ा बट बीट गया यह चीज अच्छी होगी चलेंगे आराम से मुवी पासे मिलेंगे और सबसे बढ़ी बात यही कि कि किसी को पता नहीं है तो देखना है सबका रियक्शन क्या होगा पता नहीं क्यों ना 75 के आगे ब्लॉक बढ़ी नहीं सबस्थि होगे में सब्कत तो अंदर बिलकूल ही चल रहा है यह वाला बैग में से कैरी करके मतलब यहां पर मेंट वी पकड़ रहे हैmir निए ऺवागवत गीते हैं तो इसलिए यह बैग में कैरी करते हूं मैं यहां पर खड़ा हूँ कि में अगर hopes हो की हो जाए because अगर नहीं upload हुआ तुम्हें तो 101 परसंट गाइस नहीं होगा विकॉज रास्ते में जंगल वगरे सब आते हैं तो नेटोग उतना प्रॉपर होता नहीं है तो upload होई नहीं पाएगा ट्रेन में बहुत मुश्किल हो जाएगा अप्लोड होने में खतम हुआ टीब्रेक मिला था टिकेट का फोटो आया प्लोटिंग के लिए भी डाल दू तो फिर मैं फटाफट एडिट करने बैठा है और उसके बाद फिर मैं अप्लोड किया तो इसलिए इतना मुश्किल हो रह मैंने वहां से वाटर बाटर लाया था छोटा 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 पास्तों में पी गया हूं और मैंने मुंबई से जो फरसान लाया था बिस्केट सब ऐसी रख रहा है तो यह पीऊंगा और वही कुछ खा के फिर सो जाएंगे ऐस एक और चीज कि मैंने बहुत ट्राइकिया पर लग रहे हैं और वहां से अंकल आ रहे हैं पता नहीं किसने खीच है मुझे बहुत ही जादा दूप हो रहा है मेरा कंसिस्टन से टूट किया और एक्दम से टिकट आया मुझे बिलकुल टाइम निमिल पाया फिर मैंने व्लॉक एडिट किया अफिर अप्लोडिंग पे इनिल से लिये हैं और मेरा मांटे इन ड्रुे गरम हो रहा है वाइबाय अमदाबाद वाइबाय मिलते हैं जल्दी कर् टाटा एमदाबाद जंक्शन तो गाइस यह देखिए यह सब लेके आया था था यह वाला मम्मी ने दिया था यह वाली बिस्क्विट मैंने खरीती थी तो वैसे का वैसे रखा रहे गया तो चलिए अब खाते हैं विकॉज कि मांटेंड यू जो मैंने खरीता है तो अब इसको जल्दी से नहीं पिएंगे गरम हो जाएगा तो फिर वेस्ट हो जाएगा एंड ट्राइपोड लाने का बेस्ट यूज हो रहा है आराम से ट्राइपोड रखा हुआ है किसी के हल्प की जरुद नहीं पट रही है खोड़ा बहुत खा लेते हैं विकॉज यह खाके सोना है एंड डेली डेली तो होटल का सबसे बड़ी बात कि मैं मुमी पर से मिलने के लिए भी बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूं बाकी देखी रहे हैं तो बहुत दुख हो रहा है गाइस एक तरफ व्लॉग भी अपलोड कर रहा हूं आप लोग बोलोग के दुख हो रहा है और माउंटन डिव पी रहा हूं म बहुत कोशिस करी मैंने बहुत चार पाच घंटे मतलब में जबसे होटल से निकला हूं सिर्फ कोशिस में ही हूं कि अपलोड हो जाए वीडियो और स्चिल मैं फ्रेल हो गया कि अधिन ने बहुत जल्दी काफी अच्छी पकड़ ली है वैसा लग रहा है बहुत जल्दी पहुंच जाएंगी पर पहुंचेंगे तो अपने टाइम पी मलब पाइट्वेंटीफाइगा टाइमिंग है ब्यानर स्टेशन का कि अधिए पहला स्टेशन आया है जो है मनी नगर कि आसे तो ट्रेन स्टार्ट हो गई है कि इसनों स्टेशन की पास में होटल मॉस्कोव तो अधिस फाइलली खा पी लिया है और मतलब इतना से शिंग्नान और थोड़ा सा नंकिन खाया और पुरा का पूरा पेट पर गया पूरा अधा लिटर के ऊपर सा एक तब बेट भर गया है इसी को भी नहीं पता है मैं तो यहीं सोच रहा हूं अधिस कर रहा हूं जैसा कि मैंने बोला ही ट्रेन स्टार्ट होगी तो नेट नहीं चलेगा और वहीं हो रहा है नेट बिल्कुल भी नहीं चल रहा है ट्रेन में 100% आज कंसिस्टन से मेरी डूट गई आज कोई व्लॉग अफ्लोड नहीं हो पाएगा मैंने अच्छे जितने महनत से बटा बट रिकॉर्ड करके एडिट किया था था ठीक है अब भगवात की मरते के आगे हम क्या ही कर सकते आगे है सेकेंड स्टेशन पर पता नहीं यहाँ पर स्टॉप है या नहीं है यह स्टेशन का नाम तो महमदाबाद था पर ट्रेन के स्पीड से तो लग रहा है कि पक्का यहाँ पर रुके गी ही ट्रेन और मैं बिल्कुल सही हूँ यह देखे ट्रेन रुक गई है अपने प होगे तो रात का टिकट होता है तो इसके वज़े से दाव अगरे तो ले नहीं पाते और गाइस मैंने फ्रंट कैमरा ओन किया हुआ है पर मैं दिख नहीं रहा हूं कुछ मतलब है नहीं बिकास यहां पर सेनियर सेटीजन मुस्टली है तो लाइट अन करके मैं किसे को परिशान नहीं करना चाहता हूं तो होता हूं गया अब तो मुंबई का स्टेशन दिखना शूरी हो गया कौन सा स्टेशन है देखते हैं यह देखे अंदेरी आ गया है हुआ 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 है कि वैस बच चुके हैं सुबहे के 430 मेरा अख अभी बिजस्ट कुला इनका कि स्लो हो गई है मेरा आख बहुत ही ज्यादा लाल है तो पहले में मूह धो लेता हूं अब नहीं बोड लगा है और ट्रेन रुप गई है बहुत लोग उत्रे चते हैं कि तो गई स्वाइनली अन्देरी से तो ट्रेन स्टार्ट हो गई है देखिए कि कि अ रहरे कि ट्रेन ना कि इतने जल्दी स्पीड में आ जाती है कि आपी अपी स्टार्ट हूँ और रिच्भी में और इस पच्चेस मिनट में आ जाएका बांदरा जंक्चन तो मैं भी फटा फट फ्रेश हो जाता हूँ पूध हो लेता हूँ अच्छे से घर पर किसी को पता है नहीं एक गंटे लगेंगे अल्मोस्ट घर पहुचने में तो घर पहुच जाएंगे मुंबई की लोकल गाइस दिखना शूरू हो गई मैं जहां पर बैठा हूं यहां पर पूरा का फूरा खाली हो गया है सब उतर गये हैं तो मैं केला ही बचा हूं अभी देखा टाइमिंग तो फ्रेन तो भी बीस मिनिट पहले ही चल रही है तो जल्दी पहुच जाएंगे मुझे लग रहे है पांच बहें तक बांदरा सांता क्रोज जंग्छन है यह यहां पर भी देखिए अल्मोस्ट पूरा का पूरा कोच खाली हो गया है कुछ ही लोग बाकी है और वो जो दोनों लोग बैठे ना वो मेरे कलीग है तो अचली गाइस ना वहां पर मतलब मैंने बोला था ना कि टिकेट और भी कलीग लोग है टिकेट यहां हो गया तो मैं यहां पर shift हो गया और उनको वहां पर किया है भूस अब बांध्रा जंक्षन नहीं वाला है कि अब मेल वाले ट्रैक पे अंदर खुष चुकी है पांच मिनिट में आ जाएगा गैस पांच मिनिट में भी गया दो मिनिट में वह देखिए तो दिखी रहे जंग्शन कि अब गाई देखिए आ चुका है बांदरा टर्मिनस कि मुझे एक गलती होगी मुझे अंधेरी जंक्शन ने उतर जाना चीए था तो मैं लोकल पकड़ के महां से दादर हो जाता अब यहां आया हूं तो यहां से बाइबोग जाना पड़ेगा बांदरा स्टेशन तक मतलब यह गलती होगी एक बहुत बड़ी वहां पर अंधेरी अब यहां से बाइबोग दिस्टेंस करना पड़ेगा जो कि 15-20 मिनट की दूरी पड़ेगा इसलिए भारी पड़ जाएगा अधर्वाइस कोई शुनी होता इसलिए गाइस मैं भी बैग वैक सब ले लेता हूं चलते हैं अब तो गलती करीटी है फाइनली उतर चुके है चलते फटा-फट एंड गाइस ट्रेनना अल्मोस्ट हाफ एन आवर पहले ही आ गई है और जितना गिल्ट मुझे है उतना ही गिल्ट मनुझ भाई को भी है जो कि मेरे कलीगे मनुझ भाई कैसा है मनुझ भाई भी फेल कर रहे हैं इसकी गलती हो गई यहाँ बिकाज मनुझ भाई भी इनको पूर्णे जाना है यह जो पीछे आप लोग देख रहे हो यह भाई साब को जाना है केरल पर उनको हिंदी बिल्कुल भी थोड़ा भी समझ में नहीं आता है तो जिसके वज़े से मैं अभी भी बोलता रहूंगा तो उनको समझ में न सब्सक्राइब में रिकाटी नहीं कर पाया चलते अफटा-फट बांद्रा जंक्शन आ गया है फाइनली प्लाटफों 5 पर आगे हैं विकाज यहां से फास्ट पकड़ेंगे और पहला स्टेशन ही दादर होगा तो फिर पकड़ेंगे फिर चलेंगे और अनॉंस्मेंट होंगा तो इसके बाद फ्रेश्वेस होके चेंज कर लेंगे हैं कि अगया है कि अगया है फिर फांद्रा जंक्शन से ट्रेन तो मिल गई है अभी तो माहिम जंक्शन भी आ गया है अब एक दो स्टेशन में दादर आ जाएगा फिर दादर से फास्ट लोगल पकड़ेंगे चेंज करेंगे फिर फटाफट और मनुझ भाई को जाना है पुने और उनको जाना केरल इस फाइनली मनुझ भाई सुमयन पॉल भाई वो भी जा चुके हैं और एक्शली उन लोगो बता रहा था उनलोग का आइडिया था नहीं मुंबई का उन लोगो बताया एंड लगे स इसके वज़े से मतलब मैंने वीडियो रिगार्ट नहीं किया पटाफट में चल दिया वो जा चुके हैं तो अब मैं चलता हूं पटाफट यहां से ट्रेंड चेंज करता हूं अल्मॉस्स 40-45 मिनिट में पहुंच जाओंगा मैं भी आरम से तब तक तो मुझे लग रहा है मुझे उपा उठे भी नहीं होंगे इस फास्ट लोकल ना अभी 15-20 मिनिट के बाद है तो जिसके वज़े से मैं स्लो ट्रैक पे आ गया हूं एंड ट्रेन तो आ गई है कैसे आर पिर सुएंगे रात को भी ममी का फून आ रहा था तो मैं कट कर रहा था तक यूल को शक ना हो जाए ट्रीन का आवाज वगरे कुछ ना आ जाया देखते हैं कि मतलब ममी उपागा रियक्शन कैसा होगा एंड लाइस यह बचने में पांच मेरे लगा यहां तो दीन होने आइस पूरा का पूरा दिन हो रहा है अब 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 मुझे थाना उतरना है एंड फोन की बैटरी दो पसेट पे है और अगर मैं पावर बैंक से इसको चार्ज करता हूँ तो मैं रिकॉर्ड के ऐसे करूँगा विकास मेरे पास तिन-तिन लगेज है तो थोड़ा सा मुश्किल ह इसके पहले की फोन स्विच ओफ हो जाए मैं डिरिकली मिलता आप लोगों से घर पे वज़े से मैं पावर बैंक से भी कर सकता हूँ वरना रिकॉर्ड के से करूँगा जब तक मैं घर पे पहुंचूंगा थोड़ा बहुत फोन चार्ज हो जाएगा तो मम्मी पॉपा का रि लेता हो बिकॉज एक अपड़े में बहुत ही जादा गर्मी लग रहा है मुझे फाइनली नहावा के पूजा उजा करके रेडी हो गया मैंने बोला है दाल चाओ रोटी भाजी बनाने के लिए नभी चाय के साथ वो जो शिंगदाना बचा था मैंने ट्रेन में भी एकदम खाया था तो चाय और शिंगदाना खाएंगे ब्रेकफस्ट में देखिए रहो मेरा आख ना पूरा लाल हो गया साड़े बारे एक बज गया था सोने में मौनिंग में मतलब ट्रेन आधा गंटा पहले ही पहुँच गया थी तो साड़े चार बज़े के आस-पास मैं उड़ तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और अगर आप चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और इसी तरह का अपना प्यार और सपोर्ट बनाई रखना तो मिलते हैं गाइस निक्स व्लॉग में तब तक के लिए कि में बना तो